तो आज की वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं EMRS को लेकर के बात करेंगे। EMRS के अंतर्गत अगर हम बात करें तो लगभग तीस हजार के आसपास पद अभी रिक्त हैं, तीस हजार के आसपास पद जो हैं रिक्त हैं, उसके बारे में बात करेंगे। इससे पहले आपको पता है कि जो भर्ती हुई है उसके बारे में अगर हम बात करेंगे तो लगभग लगभग पहले मैं आपको वही दिखाता हूँ। इससे पहले जो भर्ती हुई है EMRS में वो principal, PGT, accountant, junior secretariat, lab attendant और इनको मिला के चार हज़ार बासठ के आसपास एक वैकेंसी हुई थी और टीजीटी और हॉस्टल वार्डन को मिलाकर के मेल फीमेल को छह हज़ार तीन सौ उनतीस के आसपास वैकेंसी हुई थी। तो अगर आप बात करेंगे लगभग तो दस हज़ार तीन सौ के आसपास कुछ पदों पे वैकेंसी हुई थी, जिसमें सात आठ हज़ार पदों पे फाइनली भर्ती हुई है। तो तीन चार हज़ार उसमें से खाली बच गए और ऑलरेडी आप तीस हज़ार पद और हैं, कुल मिला के इनको जोड़ दिया जाएगा तो तीस हज़ार के आसपास मोटा माटी आगे पीछे पद जो अभी रिक्त हैं, जिसको लेकर के आपने एक नोटिफिकेशन तो ये सर्कुलेट हो रहा है चारों तरफ, आपने देखा होगा, हर एक टीचर ने आपको उसके बारे में बताया होगा कि ये जो है पाँच ग्यारह दो हज़ार चौबीस का एक नोटिफिकेशन है, जिसमें कहा गया था कि virtual meeting scheduled at three P M at six eleven छः ग्यारह दो हज़ार चौबीस को with principal of all EMRS in connection with assessment of vacancies for next recruitment drive, यानी जो अगली जो EMRS की भर्ती आएगी उस भर्ती के लिए कितने पदों पर भर्ती होगी, कैसे कैसे होगी, उनको लेके जितने भी EMRS के स्कूल हैं उनके जितने भी प्रिंसिपल हैं सबके साथ में एक मीटिंग को शेड्यूल किया गया। Kindly refer to the discussion held during EMRS principal conclave at Delhi regarding to subject uh, above in order to identify the vacancy position for the session 2024-25 and also to project the vacancies due to upgradation of EMRS. Virtual meeting is scheduled at इतना डॉट डॉट डॉट। इसके बारे में बताया गया कि अपग्रेडेशन मतलब जो EMRS के नए नए स्कूल बन रहे हैं उसके रिगार्डिंग कितने पदों पे भर्तियां होनी है, क्या क्या चीजें कितने पर पहले हो चुके हैं। सेशन है 2024-25 आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा है, तो 2024 का तो एक डेढ़ महीना बचा है इसका और 2025 का महीना है। तो अब ये तो कहना उचित नहीं होगा मेरी तरफ से कि भाई कब ये भर्ती आ सकती है, उसके बारे में तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन भर्ती आएगी तो सही, ऐसा नहीं है कि भाई अगले दस साल तक भर्ती नहीं आएगी, दो चार महीने में, चार छः महीने में भर्ती जरूर आएगी। हमें उसको लेकर के पहले से तैयार होना है, प्रिपेयर होना है, ठीक है। तो एक तो ये बात होगी। अच्छा, अब हम थोड़ा सा EMRS के बारे में बात कर लेंगे। एक बात तो हमने कर ली कि भैया तीस हजार के आसपास पद हैं, अब थोड़ा सा एक एक करके चलेंगे। यहाँ पे EMRS में किन किन पदों पर भर्ती निकलती है, तो principal, vice principal, PGT teacher, TGT teacher, art teacher, music teacher, physical education वाले टीचर की भी भर्ती यहाँ पे आ जाती है, है ना भैया। प्लस उसके आधार पे अगर हम बात करेंगे यहाँ पे भैया लाइब्रेरियन, काउंसलर वगैरह, हॉस्टल वार्डन और भी इतने सभी पदों पे EMRS में वैकेंसी जो है निकलती है, ध्यान रखना।
लास्ट में जो भर्ती निकली थी चार हज़ार बासठ, जिसमें पीजीटी की बाईस सौ छियासठ पोस्ट थी, ध्यान रखना। और उसके अलावा जो टीजीटी की पोस्ट थी जिसमें छप्पन सौ साठ टीजीटी की पोस्ट थी, ये निकली थी, जिसमें टीजीटी में जो मेरा सब्जेक्ट है सोशल स्टडीज, उसकी टोटल 670 पोस्ट निकली थी। तो अनुमान तो मान के चलिए कि अब अगली भर्ती जो टीजीटी की emrs के अंतर्गत आएगी पीजीटी की, उसमें तकरीबन इतनी 700 800 हज़ार के आसपास टीजीटी के अंतर्गत सोशल साइंस की पोस्ट यहाँ पे रहेंगी रहेंगी, ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, अब हम यहाँ पे एक एक करके बात करते हैं, ध्यान रखना। जैसे अगर हम बात करेंगे emrs को लेकर के जो फीस होती है हज़ार दो हज़ार रुपये फीस है, उसको तो कोई डिस्कशन का पॉइंट नहीं है। पीजीटी के अंतर्गत जैसे मेरा सब्जेक्ट रहता है ज्योग्राफी, उसकी एक सौ चौवन पोस्ट रहती है। तो अगर आप पीजीटी की भी तैयारी करें तो एक बार अनुमान यहाँ पे देख लीजिए कि लगभग इतनी टोटल पोस्ट है, मतलब हर एक में सौ डेढ़ सौ दो सौ पोस्ट पीजीटी की निकली है, तो आगे भी उसी तरीके से निकलेंगी। तो आप अपने सब्जेक्ट को मजबूत करके चलिए पीजीटी की दृष्टि से, राइट, ठीक है। आगे चलेंगे। अच्छा, ये अलग लैंग्वेज वाली वैकेंसी हो जाती है, इनके बारे में अलग चलेंगे। अब समझने की कोशिश करिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे सैलरी को लेकर के बात करेंगे कि भाई ये बताइए सैलरी क्या हो सकती है EMRS में जो मिलती है। तो EMRS में अगर आप प्रिंसिपल की बात करेंगे तो यहाँ पे लगभग अठहत्तर हज़ार से शुरुआत है लगभग, और लास्ट में दो लाख के आसपास यहाँ पे सैलरी है, दो सवा दो लाख तक आपकी सैलरी यहाँ पर पहुंच जाएगी, ध्यान रखना। पीजीटी के टीचर के बारे में अगर हम बात करेंगे ध्यान रखना, तो जो पीजीटी का टीचर है उसमें लगभग ध्यान रखना सैंतालीस हज़ार से शुरुआत होकर लगभग डेढ़ लाख तक आपकी वैकेंसी है, तो इतने तक आप पहुंच जाएंगे, ध्यान रखना भैया। अकाउंटेंट की बात करेंगे तो लगभग इतना हो जाएगा और यहीं पे इतना ही। और टीजीटी का टीचर होगा तो थोड़ा इससे कम में शुरुआत हो जाएगी, बयालीस सैंतालीस हज़ार से शुरुआत होती है, मतलब टोटल जोड़ जाड़ के साठ पैंसठ हज़ार रुपये, और टोटल वो भी अपना सवा लाख डेढ़ लाख तक पहुंच जाता है। तो अनुमानतः सैलरी आपकी इतनी हो जाएगी। तो एक तो बात होगी आपका जो डाउट है कि इसमें सैलरी तो बहुत हैंडसम सैलरी होती है, इस बात को ध्यान रखना। अब दूसरा महत्वपूर्ण मुद्दा ये है कि ये बताइए सर ये पेपर ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, तो ध्यान रखना ये ओएमआर बेस्ड पेपर होता है। लास्ट वाले पेपर के हिसाब से बात करेंगे तो पेन पेपर बेस्ड पेपर होगा, ओएमआर बेस्ड पेपर होगा, नहीं ऑफलाइन पेपर होगा। एक तो ये हो गया। अब <clears throat> अब दूसरे मुद्दे पर अगर हम आएंगे तो हम आएंगे सिलेबस वाले मुद्दे पर आएंगे। सिलेबस क्या हो जाएगा इसका, तो सिलेबस में ध्यान रखना भैया एग्जाम ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, 130 मार्क्स का तो पेपर होगा और उसमें 20 नंबर के अलग से आपका लैंग्वेज वाला सेगमेंट हो जाएगा, टोटल 150 नंबर का पेपर हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर पीजीटी के सिलेबस की अगर हम बात करेंगे तो पीजीटी में एक तो पार्ट वन में जनरल अवेयरनेस 10 नंबर की जीके आती है आपकी, 20 नंबर की आपकी रीजनिंग हो जाएगी, ध्यान रखना। नॉलेज ऑफ आईसीटी यानी कंप्यूटर हो जाएगा 10 नंबर का, टीचिंग एप्टीट्यूड आपका हो जाएगा 10 नंबर का, इस तरीके से तो 50 नंबर का तो आपका ये वाला सेगमेंट हो जाएगा, राइट, 50 नंबर का हो जाएगा। प्लस आपका ध्यान रखना 80 नंबर का क्या हो जाएगा आपका सब्जेक्ट हो जाएगा, डोमेन नॉलेज हो जाएगा, सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज 70 नंबर की, प्लस उसमें 5 नंबर का आपका ध्यान रखना भैया पेडागोजी बेस्ड क्वेश्चन हो जाएंगे और 5 नंबर की आपकी उसमें एनईपी वाली बेस्ड क्वेश्चन हो जाएगा। तो टोटल 80 नंबर का आपका सेगमेंट आपका ये वाला हो जाएगा। 80 नंबर का आपका सब्जेक्ट क्या हो जाएगा भैया, तो 80 नंबर का आपका सब्जेक्ट आपका इसमें ये वाला हो जाएगा, इस बात को याद रखेंगे। क्लियर भैया? हाँ।
तो टोटल अगर देखेंगे तो 130 नंबर का आपका सेगमेंट ये हो जाएगा। उसके अलावा बात करेंगे तो 20 नंबर की आपकी लैंग्वेज हो जाएगी, टोटल हो जाएंगे 150 नंबर का पेपर हो जाएगा। तो एग्जाम पैटर्न आपको समझ में आ गया कि भाई anupam sir ये बताइए इसका एग्जाम पैटर्न क्या है। तो इस तरीके से आपका एग्जाम पैटर्न है, ध्यान रखना। 3 घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा पेपर को हल करने के लिए, ठीक है भैया। हाँ, आगे चलेंगे, ध्यान रखना भैया। लैंग्वेज के बारे में बात करेंगे, जो लैंग्वेज टेस्ट है उसमें general English and general Hindi 10-10 number की होगी, 20 नंबर की, 10 नंबर की हिंदी, 10 नंबर की English. This part qualifying in nature only with minimum 40% marks in each language. Part 1 to 5 of the candidate will not be evaluated if he she fails to attain qualifying marks in इसमें। अगर ये छठवें नंबर वाले में लैंग्वेज में अगर आप क्वालिफाइंग नंबर भी नहीं ला पाए तो लगभग मान के चलिए 10 नंबर की आपकी इसमें हिंदी आ जाएगी, 10 नंबर की आपकी इसमें इंग्लिश, 40% का मतलब 4 और 4 नंबर लाने लगो, 8 नंबर के आसपास हो गए, ध्यान रखना। तो इतने नंबर आपके लाने, अगर आप इसमें फेल हो गए तो फिर आपका ऊपर का सिलेबस चेक नहीं होगा। तो जनरली आपको अपनी तैयारी में क्या करना है, नॉर्मली अपना जीके जीएस अपना पढ़ते रहिए, नॉर्मली अपना करंट अफेयर्स पढ़ते रहिए, बेसिक रीजनिंग पढ़ लीजिए, कंप्यूटर बेसिक आपका जो है, और टीचिंग एप्टीट्यूड। सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है आपका सब्जेक्ट, जो आपने सब्जेक्ट आपने पढ़ा है, जिस सब्जेक्ट से आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है पीजीटी में, वो सब्जेक्ट को आप अच्छे से तैयारी होती होनी चाहिए आपकी, ध्यान रखना। उसके अलावा अगर हम बात करेंगे ध्यान रखना भी है, एक तो ये आपका हो जाएगा ध्यान रखना पोस्ट ग्रेजुएशन टीचर में किन किन में ध्यान रखना, तो अगर हम बात करेंगे तो इंग्लिश, हिंदी और रीजनल लैंग्वेज में, और उसके अलावा ये सभी उसमें वैकेंसी निकलेगी। अच्छा, दूसरी बात यह एज कितनी हो जाएगी ध्यान रखना भैया, तो 40 साल से ज्यादा आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए, इस बात को ध्यान रखना। अगर आप पहले से EMRS के एम्प्लॉय हैं तो आप 55 साल तक फॉर्म इसमें भर सकते हैं, 40 साल से ज्यादा आयु आपकी पीजीटी में नहीं हो सकती, इस चीज को नोट कर लीजिएगा। अच्छा, दूसरी बारे में बात करेंगे यहाँ पे, ये बात तो क्लियर होगी ध्यान रखना भैया। दूसरी बात, इसके आप हो कैसे सकता है, मतलब क्या क्या होना चाहिए इसमें, तो आपका इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, प्लस आपका होना चाहिए बीएड, बीएड पोस्ट ग्रेजुएशन और बीएड। क्या इसमें सीटेट की अनिवार्यता है? नहीं, पोस्ट ग्रेजुएशन के किसी भी एग्जाम में सीटेट की अनिवार्यता नहीं होती, इस बात को ध्यान रखना। BEd degree in case of integrate 4 year degree course BEd होनी चाहिए और आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए, बस पीजीटी में आपका ये चाहिए। बात क्लियर है, ये बात समझ में आ गया। तो पीजीटी को लेकर के अगर मैं बात करूंगा तो पीजीटी को लेकर के अगर आप तैयारी कर रहे हैं EMRS में, तो पीजीटी को लेकर के आपका जो है कि ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, आपका बीएड होना चाहिए, आपको अपने सब्जेक्ट पे कमांड अच्छी होनी चाहिए, 40 साल से ज्यादा आपकी आयु नहीं होनी चाहिए। अगर आप EMRS के आप पहले से मेंबर है तो आप पचास पचपन साल तक वहां पे भर सकते हैं। एग्जाम के बारे में मैंने आपको बता दिया, 130 नंबर पे आपका क्वालिफाइंग मेरिट आपकी लगेगी, ध्यान रखना। ट्रेन ग्रेजुएट टीचर टीजीटी के बारे में बात करेंगे भैया, तो टीजीटी के बारे में भी क्या है कहानी है। टीजीटी की सैलरी लगभग 44,000 से लेकर के 1,42,000 तक आपकी यहाँ पे क्या हो जाएगी, सैलरी हो जाएगी, ध्यान रखना भैया, ये हो जाएगा। हालांकि ये तो बेसिक सैलरी है, डीए एचआरए एचआरए जोड़ के 60-65 हजार तक आपकी बड़ी आराम से पहुंच जाती है। ये भी कैसा होगा, वो हमारा बेस्ट पेपर होगा, ऑफलाइन होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, 120 नंबर का यहाँ पे ध्यान रखना पेपर होगा, ये अंतर है। पीजीटी वाला 130 का था, ये 120 का है, और लैंग्वेज वाला सेगमेंट इसमें 30 नंबर का, ये थोड़ा बदलाव है, आप आपको समझना पड़ेगा। माने टीजीटी का तो 120 नंबर का पेपर होगा, पीजीटी का 130 नंबर का था, इसको थोड़ा समझना पड़ेगा। क्या क्या अंतर कहाँ पे आ गया, अंतर बस यहाँ पे आ चुका है, जहां रीजनिंग यहाँ पे 20 नंबर की थी पीजीटी में, रीजनिंग यहाँ पे 10 नंबर की है।
General awareness, knowledge of ICT, teaching aptitude और पूरे 80 नंबर का आपका सब्जेक्ट यहाँ पर भी है, जिसमें पैंसठ नंबर का पूरा सिलेबस है ना, सब्जेक्ट स्पेसिफिक 10 नंबर का आपका पेडागोजी, 5 नंबर का एनईपी वगैरह उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। खेलो इंडिया ये वाला प्रोग्राम उनके लिए जो फिजिकल एजुकेशन टीचर बनना चाह रहे हैं उनके लिए, तो आपके लिए तो एबीसी पॉइंट है। अगर आप फिजिकल एजुकेशन का देंगे तो फिर आपको ये भी यहाँ पे शामिल कर लिया जाएगा। और यहाँ पे 30 नंबर की आपकी लैंग्वेज है, क्या अंतर आ गया ध्यान रखना, यहाँ पे 10 मार्क्स ईच लैंग्वेज के लिए हो जाएंगे, ध्यान रखना। एक तो आपकी यहाँ पे जनरल हिंदी हो जाएगी, एक आपकी जनरल इंग्लिश हो जाएगी और एक आपकी रीजनल लैंग्वेज और ऐड हो जाएगी। 40% आपका क्वालिफाइंग चाहिए, चार या बारह नंबर आप इसमें लाएंगे आप पास हो जाएंगे। 3 घंटे का सिलेबस है, 120 नंबर पे आपकी मेरिट यहाँ पे जाएगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा, ये बात हो जाएगी। हॉस्टल वार्डन का सिलेबस अगर आप जानना चाहेंगे तो हॉस्टल वार्डन का सिलेबस इस तरीके से general awareness, reasoning ability, knowledge of ICT और यहाँ पे POCSO and other children safety related act of government India, administration aptitude और इत्यादि चीजों को मिला के 120 नंबर का पेपर यहाँ पर ही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, एक तो ये हो जाएगा, ठीक है। टीजीटी का हमने आपको बता दिया। हाँ, टीजीटी में क्या है, 35 साल से उम्र ज्यादा नहीं होनी चाहिए। पीजीटी में उम्र कितनी होनी चाहिए थी, 40 साल। टीजीटी में कितनी उम्र नहीं होनी चाहिए, टीजीटी में आपकी 35 साल से ज्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए, इस बात को ध्यान रखना। अगर आप EMRS के कैंडिडेट हैं तो आप 55 साल तक फॉर्म भर सकते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा, टीजीटी की तैयारी करते वक्त जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो क्या भैया, for TGT social science. Social science का जो कहते हैं सर कि हमारा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या है, वो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के बारे में बात कर लेते हैं। हालांकि मैं इसके लिए सोच रहा हूँ एक सेपरेट वीडियो अलग से आपको बता दूंगा, सरल भाषा में आपको समझा दूंगा, ठीक है भैया। तो ये आपके लिए वहां पर हो जाएगा। टीजीटी में भी क्या होना चाहिए, तो टीजीटी में ध्यान रखना, for all TGT passed the central teaching eligibility test conducted by CBSE in accordance with the guideline framed by the NCTE for the purpose. ध्यान रखना टीजीटी में क्या, एक तो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, अंतर है ध्यान रखना। टीजीटी में आपका एक तो ग्रेजुएशन होना चाहिए, प्लस आपका क्या होना चाहिए ध्यान रखना, बीएड होना चाहिए, प्लस आपका सीटेट का पेपर 2 पास होना चाहिए, ध्यान रखना सीटेट का पेपर 2 आपका यहाँ पे पास होना चाहिए, इस बात को ध्यान रखना। क्योंकि EMRS में एक तो टीजीटी की वैकेंसी निकलती है, EMRS में एक पीजीटी की वैकेंसी निकलती है। पीजीटी की वैकेंसी जनरली 11 12 तक होती है और टीजीटी की वैकेंसी छठवीं से लेके 10 तक ही होती है। अब ये स्कूल के बोर्ड के ऊपर निर्भर करता है, प्रिंसिपल के ऊपर निर्भर करता है कि वो यहाँ पे 9th और 10th में पढ़वाने के लिए ये पीजीटी वाले टीचर को ही लगा सकता है या टीजीटी वाले टीचर से 6 से 10 तक पढ़वाएगा या 6 से 8 तक टीचर को पढ़वाएगा। ये उस स्कूल के अपना उस स्कूल के बोर्ड पर निर्भर करता है, प्रिंसिपल पर निर्भर करता है। जनरली टीजीटी छठवीं से 10 तक काउंट होगा, पीजीटी 11 से 12 तक होगा। छठवीं से 10 तक की बात होगी तो सीटेट पेपर 2 पास होना चाहिए, पीजीटी में कोई भी आपका सीटेट पास नहीं होना चाहिए, ठीक है। General awareness, reasoning ability, general awareness में वही अपना करंट अफेयर्स और जीके जीएस, रीजनिंग में अपना puzzle, seating arrangement, data sufficiency, statement based question, verbal reasoning में inequality, blood relation, sequence series, direction test, assertion इत्यादि चीजें। नॉलेज ऑफ आईसीटी आपका कंप्यूटर बहुत बेसिक बेसिक वाला, और टीचिंग एप्टीट्यूड आपका यहाँ पे है ही है। उसके अलावा आपका सब्जेक्ट, एनईपी, जनरल इंग्लिश और आपकी जनरल हिंदी का सिलेबस यहाँ पे दे रखा है। तो कुल मिलाकर अगर हम बात करेंगे तो ये हमने आपके लिए एक पूरा पूरा प्रॉपर मैंने आपको बता दी EMRS में एलिजिबिलिटी क्या है, ये मैंने आपको बता दी। पीजीटी में टीचर बनना चाह रहे हैं पोस्ट ग्रेजुएशन बीएड होनी चाहिए, चालीस साल से ज्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए, ये बात है, सीटेट नहीं चाहिए। सैलरी कितनी है, लगभग आपकी खूब बढ़िया भयंकर सैलरी है। सिलेबस क्या है वो मैंने बता दिया, 130 और 20 का सिलेबस है। एग्जाम पैटर्न मैंने आपको बता दिया और सीटेट अनिवार्य नहीं है। टीजीटी का मैंने आपको बता दिया। कुल पद जो है EMRS में भी आपके तीस हजार के आसपास कुल पद है, ध्यान रखना। मैं किसी भी प्रकार के पेड कोर्स का प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, ना ही मैं, मैं बस आपको मोटिवेट कर रहा हूं किस चीज के लिए भैया कि आप अपनी सेल्फ स्टडी को करिए। किसको करना है भैया, आप अपनी सेल्फ स्टडी को करिए, बस मैं इसको कह रहा हूं। रोजाना यूट्यूब पर बहुत सारे सेशन चल रहे हैं, फिलहाल अभी फिलहाल अभी कोई पेड कोर्स अगर आप लेने के इच्छुक नहीं है तो मत लीजिए, मन है तो आप आराम से पेड कोर्स ले सकते हैं। मुझे इस नंबर पर कॉल कर लीजिएगा, आपको गाइड कर दूंगा, eight seven five five two three eight five double zero. लेकिन मैं फिलहाल एकदम से नहीं कहूंगा कि आप एकदम से कोई EMRS का पेड कोर्स फिलहाल ले लीजिए। फिलहाल मैं चाहूंगा कि आप अपने अंदर एक मोटिवेशन पैदा करें। आप फिलहाल क्या करें, अपने लिए सेल्फ स्टडी पर ज्यादा जोर दें। सेल्फ स्टडी में आप अपने सब्जेक्ट को ज्यादा जोर दें, अपने सब्जेक्ट को पढ़िए, बेसिक कम से कम छठवीं से लेकर के बारहवीं तक की अपनी एनसीईआरटी को पढ़िए, अपनी अपनी एनसीईआरटी को पढ़िए, प्लस अपने ग्रेजुएशन के कंटेंट को पढ़िए, ध्यान रखना, प्लस आप अपने पोस्ट ग्रेजुएशन वाले मैटर को पढ़िए। बस ये आपके लिए महत्वपूर्ण चीजें हो जाएंगी, ठीक है। तो बस ये मेरी तरफ से आपको एक महत्वपूर्ण सूचना थी। आई थिंक आपको ये महत्वपूर्ण सूचनाएं अच्छी लगी होंगी भैया। अगर ये सारी सारी सूचना अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। EMRS, TGT, SST की संपूर्ण क्लास मेरे चैनल पर आपको देखने को मिलेंगी। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नोटिफिकेशन आने दीजिए और एकदम से बढ़िया तरीके से पूरी क्लास आपको देखने को मिलेंगी। बाकी कुछ वीकली मैराथन आपको इस चैनल पर देखने को मिलेंगी, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई और डाउट या क्वेश्चन अगर आपका हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूछ लीजिएगा। मेरा नाम अनुपम भारद्वाज है, SST By Anupam Sir के नाम से आप मुझे हर जगह यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।